Hey guys, मैं हूँ प्रतीक और आप देख रहे हैं Tech Pratik YouTube चैनल आज हम unboxing करने वाले हैं Xiaomi Black Shark 3 की Black Shark 3 एक बहुत ही powerful gaming phone होने वाला है और हम आपको इसकी पूरी specification बताएंगे उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Tech Pratik को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe का बटन दबाएं और साथ ही bell icon को दबा कर all पर select कर लें जिससे आगे आने वाली हर एक वीडियो के notifications आपको मिलें सबसे पहले दोस्तों ये है Xiaomi Black Shark 3 gaming phone का box यहाँ पर है Black Shark की branding और दोस्तों ये आता है 8GB RAM 120 8GB storage के साथ में जहाँ पर इसमें आपको मिलेगा midnight black color दोस्तों box को कर लेते हैं open और आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलेगा तो सबसे पहले phone को रख देते हैं side में और इसमें एक card दिया हुआ है जिस पर phone की specifications mentioned है इसको भी रख देते हैं side में इस section में sim ejector tool साथ ही है back case और यहां पर दिये हुए black shark के stickers साथ में user manual चलिए बात कर लेते हैं other accessories के बारे में तो यहां है type A to type C cable यह है इसका 65 watt का fast charger यह phone को बहुत ही fast charge करेगा दोस्तों latest smartphone की unboxing video सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को अभी subscribe कर लें और दोस्तों अब बात करते हैं हम black shark 3 gaming phone के बारे में और हम आपको बताएंगे इसके price and specifications के बारे में चलिए दोस्तों इसके skin protection को कर लेते हैं remove और आपको दिखाते हैं इसका first look दोस्तों यह है midnight black color में शांदार first look black shark 3 का दोस्तों यहां पर आपको दो triangular module देखने को मिल जाएंगी नीचे वाला जो module है वो magnetic charging pin के लिए दिया गया है दोस्तों यह support करता है 18 watt की magnetic charging को साथ ही इसमें है 30 watt की wireless charging और 65 watt की wire charging middle में है S का logo RGB light के साथ में और दोस्तों इसमें जो उपर दिया गया है triangular module वो है इसके triple rear camera setup के लिए साथ ही इसमें आपको मिलेगी flash light साथ ही दोस्तों इसमें आपको 4720 mh की बड़ी battery देखने को मिल जाती है जो एक gaming phone के लिए must है चलिए दोस्तों phone को कर लेते हैं boot और आपको बताते हैं black shark 3 smartphone की display और इसकी body resigning के बारे में और दोस्तों मैं आपको बता दूँ black shark 3 work करता है joy UI पर जो की Xiaomi का अपना UI है और ये भी based है android 10 पर इसलिए इसकी performance भी बहुत ही अच्छी होती है दोस्तों बात कर लेते हैं phone की display के बारे में तो यहां पर आपको मिलेगी 6.67 inches की full HD प्लस amol display इसमें आपको मिलेगा 90hz का fast refresh rate साथ ही sampling rate है इसमें 270hz का दोस्तों बात करें इसके left hand side की तो यहां पर आपको मिलता है volume rocker की दोस्तों इस smartphone में नीचे की तरफ है USB-C type port साथ ही इसमें है microphone और अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके right hand side की तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा gaming mode switch और उपर दे रखा है इसमें power on and off button सबसे उपर है 3.5 mm का headphone jack दोस्तों कुछ इस तरह से देखती है S logo में RGB light black shark 3 phone की performance के बारे में दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है Qualcam Snapdragon 865 chipset और यह support करता है 5G को भी साथ ही इसमें Wi-Fi 6 का support यह smartphone दो अलग-अलग variants में available है जहां पर इसका base variant है 8GB RAM 128GB storage के साथ में और वहीं इसका higher variant available है 12GB RAM 256GB storage के साथ में यहां पर इसमें storage टाइप आपको मिलेगा UFS 3.0 और बात करें इसके RAM टाइप की तो यह आता है LPDDR5 पर बेस्ट और दोस्तों बात करें इसके weight की तो black shark 3 का weight थोड़ा heavy रहने वाला है क्योंकि gaming phone है इसका weight है 222 grams वहीं पर इसकी thickness है 10.4 mm की दोस्तों phone को देख कर ही आपको gaming phone की feel आने लग जाएगी phone के back में X pattern design बात करें इसके frame and back की तो यह aluminium की है और दोस्तों इसमें middle में है S logo जो की RGB light से integrated है यहाप पर green color की light जल रही है अब चेक कर लेते हैं Black Shark 3 का एंटूटी स्कूर एंटूटी स्कूर से phone की performance का पता चलता है तो दोस्तों इसमें 550,417 एंटूटी स्कूर अब चलते हैं इसके gaming mode में और आपको दिखाते हैं इसकी gaming कितनी स्मूथ होती है हम इसमें एसफैल्ट कार रेसिंग गेम प्ले कर रहे हैं और दोस्तों जोकि इस पॉन में भी आपको मिल जाता है इसमें आपको मिलता है 90 एंटी साथ ही इसमें है टच सेंप्लिंग रेट 270 हेट्स का जो कि इसकी गेम प्ले को बहुत जादा स्मूथ बना देता है और इसमें आप किसी भी हाइस सेटिंग पर गेम को खेल सकते हैं चाहिए वो पबजी हो या एसफैल्ट हो कोई भी गेम आप हाइस सेटिंग पर खेल और ये एक बहुत ही पावरफुल गेमिंग स्मार्टफॉन है शाओमी की तरफ से इसमें आपका गेमिंग एक्स्पिरेंस बहुत ही ला जवाब रहने वाला है जैसा कि आप देखी सकते हैं दोस्तों ये गेम कितना फाइन चल रहा है बिना किसी लेगिंग के बहुत ही स्मार्टफॉन में आपको अलग से गेमिंग मौड के लिए ऑप्शन मिल जाता है इस स्मार्टफॉन में राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ एक गेमिंग मोड स्विच दे रखा है उसको आप स्वाइप कर दीजिए राइट की तरफ तो आप गेमिंग मौड में आता है सौनी के IMX 686 सेंसर के साथ जहां पर आपको मिलेगा एफ 1.8 का परचर और इसका सेकंडरी कैमरा है 13 मेगा पिक्सल का अल्टरा वाइट सेंसर विद एफ 2.3 अपरचर थर्ड कैमरा की बात करें तो दोस्तों यह आता है 5 मेगा पिक्सल का डैप सेंसर विद एफ 2.2 बात करें इसके फ्रंट कैमरा की तो दोस्तों इसमें आपको सेल्फी कैमरा मिल रहा है 20 मेगा पिक्सल का विद एफ 2.2 अपरचर दोस्तों मैं आपको बता दूँ यह गेम सेंट्रिक फॉन तो है ही साथ में आप इसमें बहुत अच्छी फोटो क्लिक कर पाएंगे क्योंकि इसमें आपको 64 मिगा पिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल रहा है जिसमें आपको सॉनी का सैंसर मिल रहा है 686 इसकी विज़े से आप बहुत ही अच्छी क्वालिटी पिक्स क्लिक कर पाएंगे क्योंकि इसमें कैमरा क्वालिटी बहुत ही शांदार दी गई है दोस्तों अब ब ब्लैक शाक 3 का इंडिया में एक्सपेक्टेट प्राइज रफली 36,000 से 42,000 के राउंड रहने वाला है आपको शाओमी ब्लैक शाक 3 की ये अन्बॉक्सिंग वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दें और जल्दी इसे चैनल को सब्सक्राइब करके के बेल आइकन को दबाते fizилось,जिसे आगयाने वाली हर एक अन्बॉक्सिंग वीडियो आपको मिले सबसे पहले ही दोस्थो कैसी लगी आपको यह अन्बॉक्सिंग वीडियो आप रहने नीचे कमैंट बाक्स में कमैंट करके जरूर बताएं और साथ ही दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले थैंक यू